एक बार फिर से स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं मुलायम के बदलते हुए सुर और स्वर के शब्द के। लगातार 24 घंटे में उन्होंने कई बयान दिए और बयान के कई राजनीतिक मायने हैं और वो बयान बदलते भी आगे रहेंगे। लेकिन जो महत्वपूर्ण बात एक और वो कह रहे हैं कि third front will emerge and जो स्थिति बनेगी उसमें प्रधानमंत्री भी थर्ड फ्रंट का ही होगा। ये एक अहम सवाल है। सबसे पहले दानिश अली साहब जेडीएस के महासचिव है, आप भी यूपीए को समर्थन दे रहे हैं, आपको क्या लगता है कि थर्ड फ्रंट की कोई गुंजाइश अब देश में बची हुई है?
थर्ड फ्रंट की केवल गुंजाइश ही नहीं, थर्ड फ्रंट ही भविष्य है, क्योंकि देश की जनता ने कांग्रेस का भ्रष्टाचार, यूपीए का भ्रष्टाचार दिल्ली में देख लिया केंद्र की सरकार ने, और भारतीय जनता पार्टी का भ्रष्टाचार की बानगी कर्नाटका की सरकार में देश की जनता ने देख ली।
तीन सीटें हैं।
तो इसलिए देश को तीसरे विकल्प की जरूरत है। और आप शुरू करिए कश्मीर से और चले जाइए कन्याकुमारी तक, हर जगह आपको रीजनल पार्टीज ताकतवर होती हुई नजर आएंगी। और मैं दावे के साथ आपके चैनल पे कह रहा हूं, इसको नोट कर लीजिए, जिस दिन लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आएगा आप इसको चलाइएगा कि दोनों राष्ट्रीय पार्टियां जो हैं ये 250 सीट जो है टच नहीं करेंगी।
नहीं तो ये थर्ड फ्रंट,
300 सीट जो है वो रीजनल पार्टीज लेकर के आएंगी।
चलिए चलिए हरिकेश जी, जो बात दानिश अली साहब कह रहे हैं इसको लगभग ये चर्चा कई दिनों से मुलायम सिंह लगातार इस बात को चर्चा करते रहते हैं। क्या लगता है आपको कि देश में जो परिस्थितियां हैं वो थर्ड फ्रंट की गुंजाइश वहाँ है या वो अब नहीं है?
इसमें चर्चा तो सब लोग इस बात की कर रहे हैं, ख़ास तौर से जो अपोजिशन की पार्टियां हैं और विशेष रूप से जो एलाइज हैं आज यूपीए के, वे थर्ड फ्रंट की बात ज़्यादा कर रहे हैं।
जी,
लेकिन
जो क्षेत्रीय दल है, आप
थर्ड फ्रंट की सरकारें पहले बनी भी हैं और उनकी क्या गति रही हो भी आप जानते हैं। अब सवाल यह है कि थर्ड फ्रंट को नहीं, लोग तो जो करें वो तो बात की बात हो तो होना ही है, लोग ही तो करेंगे सब कुछ।
लोग क्यों जी
लेकिन थर्ड फ्रंट की जो सरकार बनेगी उसमें उन्हें किसी के समर्थन की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं, उसमें खासतौर से कांग्रेस के समर्थन की ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं,
अगर ऐसी स्थिति बनती है।
अगर मान लीजिए ये स्थिति आ ही जाए जैसा कि ये लोग कह रहे हैं तो कांग्रेस के
नहीं, आप मानते हैं कि थर्ड फ्रंट की गुंजाइश है? मैं आपसे ये सवाल सीधा।
ऐसा एक बार हो चुका है इसलिए कोई भी आदमी सोच सकता है। हम किसी के सोचने में, में रोक तो नहीं लगा सकते ना।
नहीं, सोचने पर रोक नहीं लगा सकते हैं, लेकिन इसकी गुंजाइश बनती है। जो राजनीतिक जो जो राजनीतिक गणित है इस वक्त पूरे देश में, और जिस तरह से एनडीए और यूपीए और लेफ़्ट है, क्या कोई लेफ़्ट, कोई थर्ड फ्रंट?
इसके बारे में अभी कोई इसके बारे में कोई चीज़ पक्के तौर से कहना अभी मुश्किल है।
अभी इट्स टू अर्ली टू
हाँ क्योंकि अभी इलेक्शन होने ही कहा जा रहा है कि <laughs> तो इसके बारे में सोचा क्यों जाए लेकिन अगर होना भी है तो उसमें वो सवाल आएगा कि कांग्रेस के समर्थन की उनको ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी।
जी, अभी इलेक्शन ही नहीं है, इसलिए थर्ड फ्रंट चलिए।
लेकिन अब तक हरकेश भाई जितनी भी थर्ड फ्रंट की सरकारें बनी हैं बगैर कांग्रेस की मदद के तो नहीं बनी ना।
वही वही बात है।
तो अगर आप ये कहते हैं इसमें ये सिनारियो जो मुलायम सिंह बात कर रहे हैं अगर उनकी बात के इशारे को देखा जाए तो अब तक जो थर्ड फ्रंट था उसकी जो रीढ़ की हड्डी होती थी वो कांग्रेस होती थी।
हम्म।
मुझे लगता है कि वो कांग्रेस को हटा करके बीजेपी को बीच में लाना चाहते हैं और थर्ड फ्रंट बीजेपी के इर्द गिर्द बनाना चाहते हैं क्या? लेकिन आप देखें कि जो एनडीए के जमाने पार्टनर थे वही कांग्रेस के जमाने के पार्टनर।
थर्ड फ्रंट की जो स्थिति अगर बनती भी है मान लीजिए अगर इसी को डिस्कस किया जाए अगर थर्ड फ्रंट की बात जो ये लोग कर रहे हैं तो वो बीजेपी उसकी रीढ़ की हड्डी नहीं बन सकती क्योंकि जो उसमें फोर्सेज होंगी वो बीजेपी को चाहेंगी ही।
मैं एग्री कर रहा हूँ आपकी बात से, लेकिन जो लोग कांग्रेस को यहाँ से लेके वहाँ तक करप्शन की बात कर रहे हैं, महँगाई की बात कर रहे हैं, सीबीआई, तो उसी कर, उसी सरकार के साथ बना के फिर बनेंगे।
हाँ।
और पंद्रह तो प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट हैं जितने थर्ड फ्रंट में हैं, वो एक बड़ा मुद्दा है।
जब जब ये सम एकदम आप सही कह रहे हैं लेकिन जब
लालू प्रसाद जहर खाने के लिए तैयार हैं कि अगर मुलायम सिंह को बना दिया जाए।
हाँ।
जिस तरीके की राजनीति प्रधानमंत्री को लेकर के हुई है, अब आई के गुजराल नहीं है।
हम्म।
आप इस तरीके की सिचुएशन को देखें, कौन खुद देवी गौड़ा जी प्रधानमंत्री रह गए, अगर वो आएँगे सेंटर में और उनकी पार्टी को तीन की जगह दस सीटें हो गई तो वो प्रधानमंत्री की ख्वाहिश नहीं रखते, ममता की ख्वाहिश को दबा देंगे, बीजू पटनायक की दबा देंगे आप, नवीन पटनायक की तो कितने ये ये मुझे लगता है कि अभी मैं इस टू अर्ली टू से कि इनकी गुंजाइश है, लेकिन मैं नहीं समझता कि थर्ड फ्रंट जो है वो भारत की केंद्रीय राजनीति को लीड करने जा रहा है।
नहीं, आप ये कहते हैं कि इसकी इसकी कोई गुंजाइश नहीं बनती है। थर्ड फ्रंट पॉसिबल है 2014 में?
नहीं, मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, मैं नहीं।
आप नहीं मानते, क्या कारण है नहीं मानते कि 2014 में थर्ड फ्रंट पॉसिबल नहीं है?
देखिए देखिए जिस तरीके से पिछले 10-15 साल की राजनीति को देखें, हम उत्तर प्रदेश के अंदर जब चुनाव होते थे तो हम तमाम सब लोग ये कहते थे कि उत्तर प्रदेश के अंदर बहुमत जिस तरीके का आता है सरकार ही नहीं चल पाती है। मायावती के दौर से ये सरकार हुआ कि स्वीपिंग एक, एक, एक पार्टी की मेजोरिटी आई और मायावती की जितनी मेजोरिटी थी उसके बाद जब मुलायम सिंह आए तो उनकी 225 सीटें आई। जब
आप ये कहते हैं कि लोग, लोगों ने अब वो फ्रैक्चर्ड मैंडेट देने की उसमें जी
वो वो समझ गए, वो समझ गए कि उसमें सरकार नहीं चलती है। हर सरकार को ये कहने का बड़ा आसान होता है कि हम देखिए, आप देखिए ना, यूपीए वन से लेकर यूपीए टू का फर्क देखें तो अगर यूपीए वन में कांग्रेस इतना इतना सब कुछ करने के बाद न्यूक्लियर न्यूक्लियर विरोध हुआ, तमाम सारी चीजों पर हुआ, लेफ्ट बाहर चली गई, मुलायम सिंह ने समर्थन से सरकार बचे, उसके बाद भी यूपीए कांग्रेस की सीटें 205 बढ़ी।
पीछे भी कांग्रेस को 206 सीटें मिली, उसका
ऐसा नहीं था कि यूपीए वन बहुत बढ़िया काम कर रहा है और यूपीए टू बहुत खराब काम कर रहा है। अब लोगों को लगता है कि सेंटर अगर मजबूत नहीं होगा तो आप किसी एक पॉलिसी को नहीं चला सकते। आज रिफॉर्म्स की बात की जा रही है, तमाम सारे लोग कह रहे हैं, लेकिन वो रिफॉर्म्स चलेंगे कैसे? कहीं ममता रोकेंगी, कहीं डीएमके रोकेगा, कोई फॉरेन पॉलिसी को रोक रहा है, कोई रिफॉर्म को रोक रहा है, कोई एफडीआई को रोक रहा है, तो इस देश की कोई केंद्रीय नीति नहीं होगी ना। तो थर्ड फ्रंट में भी तो अलग अलग मत हैं, थर्ड फ्रंट के अंदर एक मत पैदा हो जाएगा बहुत सारी चीजों पे, लगता है कि आपको? और इसलिए मैं समझता हूं कि देश के लोग जब वोट करेंगे तो केंद्रीय राजनीति को ध्यान में रख के वोट करेंगे, और जो
और जब केंद्रीय राजनीति को ध्यान में रख के वोट करेंगे तो तीस, तीसरे मोर्चा या थर्ड फ्रंट की गुंजाइश नहीं बनती।
गुंजाइश कम रहती, नहीं मेरा मानना ये।
आप ये कह रहे हैं। हम दानिश अली साहब के पास जाएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। एक बार आपका फिर से स्वागत है Ghatna Chakra में। हम चर्चा कर रहे थे थर्ड फ्रंट यानी तीसरे मोर्चा। दानिश अली साहब हैं जेडीएस के महासचिव, उन्होंने कहा वही भविष्य है, वो सिर्फ पॉसिबिलिटी नहीं बल्कि भविष्य है देश का। और आपने पुष्पेंद्र को सुना, उन्होंने कहा कि इसकी गुंजाइश ही नहीं बनती है क्योंकि देश में अब जिस तरह से लोग वोट कर रहे हैं, राज्यों में अगर क्षेत्रीय पार्टियां जहां मजबूत है वो एक पार्टी के साथ खड़े हो रहे हैं लोग और उनको पूरे बहुमत से जिता रहे हैं। और दूसरी तरफ अब जब केंद्रीय राजनीति की बात आएगी तो केंद्र के सरकार कैसी हो, किस तरह के बने, उस पर लोगों का फैसला इसी तरह के यानी कि संकेत पुष्पेंद्र से मानते हैं। हम आपको शरद यादव जो इंडिया के इस वक्त कन्वीनर हैं, उन्होंने क्या कहा तीसरे मोर्चे की संभावनाओं पे आपको हम दिखाते हैं।
अभी तो कोई संभावना नहीं, अभी तो तीन मोर्चे हैं, यूपीए है, एनडीए है और एक मोर्चा जो है वो मजबूत है, वो कमज़ोर जरूर है लेकिन लेफ्ट है, उससे बाहर कोई मोर्चा नहीं बनेगा।
और एबी वर्धन ने क्या कहा वो भी आपको हम दिखाते हैं। सीपीआई के वरिष्ठ नेता है।
दो पार्टियों के बीच में विभाजित है क्या? या तो तुम या तो तुम। कांग्रेस से नाराज तो बीजेपी में जाओ और बीजेपी से नाराज तो कांग्रेस में आ जाओ। ये मुल्क के दो लोगों के बीच में, दो पार्टियों के बीच में विभाजित नहीं है। कई दूसरी पार्टी है, कई दूसरी पार्टी है जो कांग्रेस को भी नहीं चाहते हैं और बीजेपी को भी नहीं चाहते हैं। और इस मुल्क के ज़्यादातर मतदाता वो हैं जो ना कांग्रेस को चाहते हैं ना बीजेपी को चाहते हैं। उनके लिए भी एक रास्ता है। मैं तो समझ रहा हूँ, मेरा अनुमान है कि अगले चुनाव में कांग्रेस के नेतृत्व में चलने वाला जो है यूपीए और बीजेपी के नेतृत्व में चलने वाला एनडीए, ये दोनों मार खाने वाले हैं।
और नवीन पटनायक बीजू जनता दल के नेता भी हैं, मुख्यमंत्री भी उड़ीसा के, उन्होंने क्या कहा?
I think one has to wait and watch and see how these matters progress.
जी, तो आपने अलग अलग राय, शरद यादव कहते हैं कि देश में महज सिर्फ तीन मोर्चा है, यूपीए है, एनडीए है और वाम मोर्चा कमजोर है लेकिन है, इसलिए चौथे मोर्चे का कोई गुंजाइश नहीं है। अभी वर्धन ने कहा कि दे मुल्क जो है वो सिर्फ या कांग्रेस से गुस्सा है तो बीजेपी में जाए, बीजेपी से गुस्सा है तो कांग्रेस में जाए, ऐसा ऐसी स्थिति नहीं है और बहुत सारे विकल्प लोगों के पास है। और नवीन पटनायक ने कहा कि अभी थोड़ा इंतज़ार करिए और उस पर ज़रा नज़रें बनाए रखें। दानिश अली साहब, बहुत कम समय में आपसे चाहता हूं मैं जानने के लिए, आपने राय सुने अलग-अलग और जो बातें पुष्पेंद्र ने कही, जिस तरह से लोग अब मैंडेट दे रहे हैं, आप उत्तर प्रदेश में देख रहे हैं, किसी और, और राज्य में देख लें तो वहां जितने भी, वहां भी छोटे-छोटे दल हैं, लेकिन जब सरकारें जो बन रही है वो एक पार्टी को बहुमत मिल रहा है।
नहीं, मैं पुष्पेंद्र जी ने जो बात कही उससे बिल्कुल भी इत्तेफाक इसलिए नहीं रखता कि उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार बनाने के लिए कांग्रेस के युवराज ने अड़ी चोटी का जोर लगा दिया, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने अड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन दोनों राष्ट्रीय पार्टियों की क्या दुर्गति हुई ये देश से छुपा हुआ नहीं है। और मैं यह कहना चाहता हूं कि अब जो पिछली बार जैसे आंध्रा में कांग्रेस को मेजोरिटी सीट मिल गई, आज आंध्रा के अंदर जो स्थिति है वहां कोई भी जीतेगा, रीजनल पार्टी जीतेंगी। जो शरद यादव जी ने कहा कि तीन मोर्चे हैं, वो बिल्कुल ठीक कहा, खाली एक अमेंडमेंट की जरूरत है कि जो वाम मोर्चा है उसका नाम है वाम मोर्चा, जो है तीसरे मोर्चे का तीसरे विकल्प का पार्ट था, है और बनने वाले किसी भी तीसरे मोर्चे का पार्ट रहेगा।
जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका दानिश अली साहब। लेकिन अब हम रुख करते हैं प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह के तरफ। उन्होंने एक बयान दिया है, जब उनसे पूछा गया कि क्या वो आगे प्रधानमंत्री बनेंगे, उन्होंने कहा जब समय आएगा तब इस बात पे विचार होगा और तब इस बात पे फैसला होगा। इसके बाद उन्होंने इस बात से साफ इनकार बिल्कुल नहीं किया कि वो प्रधानमंत्री के दौर में नहीं है। रविशंकर प्रसाद ने क्या कहा, बीजेपी के नेता हैं, उन्होंने क्या कहा वो आपको हम दिखाते हैं।
डरबन से उनकी यात्रा में उन्होंने तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बनने की अपनी संभावनाओं को इनकार नहीं किया है।
डॉक्टर मनमोहन सिंह के बारे में कहा जाता है कि वो एक बहुत ही अनिच्छुक राजनीतिज्ञ हैं। Doctor Manmohan Singh is a very reluctant politician. But what is surprising is <clears throat> that few days after Holi, the reluctant politician has shown his true political colors, and that too being audaciously ambitious.
Rashid Alvi साहब ने क्या कहा वो भी आपको हम दिखा देते हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं।
कांग्रेस का कार्यकर्ता, कांग्रेस के तमाम नेतागण दिल की गहराइयों से चाहते हैं कि राहुल जी देश के प्रधानमंत्री हों, लेकिन आज देश के प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी हैं।
पुष्पेंद्र, पहला सब कम समय है इसलिए हम, हम चाहेंगे बिल्कुल।
देखिए, मुझे दिलीप सिर्फ एक ही लाइन में कहूंगा कि मनमोहन ने पिछले 9 साल में पहली बार अपनी ख्वाहिश के हिसाब से कहा कि मैं तीसरे मोर्चे, वो तीसरी बार प्रधानमंत्री की जो बनने की संभावना है उससे कोई इनकार नहीं किया। लेकिन आप ये देखें उनके फौर-, बयान के फौरन बाद ही कांग्रेस पार्टी ने उनकी थोड़ी सी भी जो ख्वाहिश थी उसको पूरे तरह से नकार के खारिज कर दिया कि हमारे यहां राहुल गांधी जो है जन जन चाहता है और कांग्रेस तय करती है, हाईकमांड तय करता है। लेकिन उन्होंने ये कह दिया कि मनमोहन सिंह की अगर ख्वाहिश भी है तीसरी बार बनने की, कांग्रेस ने उसे सिरे से खारिज कर दिया।
चलिए दानिश अली साहब, कैसे देखते हैं इस बयान को आप?
देखिए, तीसरी बार यूपीए की सरकार बनने वाली ही नहीं है, तो इसलिए इस बयान को ज़्यादा सीरियसली ना लिया जाए, मैं तो यही कहूँगा।
क्योंकि सरकार नहीं बनने वाली है
ना,
ये
यूपीए की सरकार, आप कह रहे हैं कि नहीं बनने वाली है, इसलिए इस बयान में कोई इसको गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है।
नहीं।
ये सारे डिस्कस सारे डिस्कशन में मुझे एक बात समझ में नहीं आई इसमें कि रविशंकर प्रसाद जी ने ये कहाँ से समझ लिया कि वो रिलेक्टेंट पॉलिटिशियन है।
जी,
अगर इतनी कम समझ के लोग एनडीए चला रहे हैं तो एनडीए का भविष्य इससे साफ हो जाता है, मैं तो इतना कहूँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हरिकेश जी, दानिश अली साहब, पुष्पेंद्र और आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।